रोहित ने बड़े उत्साह के साथ परीक्षा की तैयारी शुरू की, लेकिन वह टॉप नहीं कर पाया, जिसकी वजह से वह बहुत उदास और निराश रहने लगा। वह अपने आप को असफल महसूस करने लगा। अब उसका पढ़ाई में पहले की तरह लगाव भी नहीं रहा। उसने पहले की तरह कोशिश करना भी छोड़ दिया। रोहित की इस परेशानी का पता जब उसके अध्यापक को लगा, जो कि उसके मार्गदर्शक थे, तो उन्होंने एक दिन उसे अपने घर बुलाया और पूछा, क्या बात है, आजकल तुम काफ़ी उदास और परेशान रहते हो और पहले की तरह तैयारी करना भी छोड़ दी। रोहित ने उदास स्वर में कहा कि उसने दिन रात मेहनत की, पर जैसा चाहता था वैसा रिजल्ट नहीं आया, इसलिए वह हताश है, निराश है। अध्यापक कुछ समय के लिए शांत रहे, फिर कुछ सोचकर उन्होंने उससे कहा कि मेरे पीछे आओ। वे उसे टमाटर के पौधों के पास ले गए और बोले कि टमाटर के इन खराब और मरे हुए पौधों को देखो। जब मैंने इन पौधों को बोया था तो मैंने बहुत मेहनत और पूरे दिल से इनकी देखभाल की थी। मैंने समय-समय पर सही मात्रा में पानी दिया, खाद भी डाली और कीटनाशक का छिड़काव भी किया, पर फिर भी यह खराब हो गया। तो क्या? रोहित बोला, इतनी सारी मेहनत, इतना पैसा और समय देने के बाद भी अगर ऐसा रिजल्ट मिला आपको, अगर जैसा रिजल्ट हम चाहते हैं वो ना मिल पाए, तो इतना सब कुछ करने का क्या फ़ायदा है? अध्यापक बोले, ऐसा नहीं है। फिर उन्होंने एक दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए कहा कि एक बार जरा इस दरवाजे को खोलकर देखो। रोहित ने दरवाजे को खोला और देखा कि सामने बड़े-बड़े टमाटरों का ढेर लगा हुआ है। उसने पूछा कि यह सब कहाँ से आए? अध्यापक बोले, टमाटर के एक पौधे के खराब होने का मतलब यह नहीं है कि सभी के सभी पौधे खराब हो गए। इसी तरह तुमने मेहनत तो की पर टॉप नहीं कर पाए, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि तुम्हारी दिन रात की मेहनत खराब हो गई, तुम असफल हो गए। तुमने पाया तो बहुत कुछ, लेकिन तुम्हें सिर्फ इसका नकारात्मक हिस्सा ही दिख रहा है, जबकि सकारात्मक पहलू तो छिपा हुआ है जो कि सही समय आने पर दिखेगा। परीक्षा में लिखते वक्त कई चीज़ें मायने रखती हैं, जैसे कि लिखने की स्पीड, तबीयत, मनोस्थिति और भी बहुत कुछ, जो कि सिर्फ मेहनत का पैमाना नहीं है। जो तुमने सीखा है वह ज़िंदगी के हर मोड़ पर काम आएगा। मेहनत करने के बावजूद मनचाहा परिणाम ना मिलना, इससे यह साबित नहीं होता कि आप असफल हो गए हैं, बल्कि आपने तो सफलता की ओर अपने कदम बढ़ाए हैं। थॉमस अल्वा एडिसन ने भी एक बार में ही बल्ब नहीं बनाया था। वे तो एक ऐसे इंसान थे जिन्होंने कभी यह विचार ही नहीं किया कि वह असफल हुए हैं। 9999 बार तक वे कामयाब नहीं हो पाए, बल्ब नहीं बना पाए और आखिर में दस हज़ारवीं कोशिश में उन्होंने बल्ब का आविष्कार करके दुनिया के सामने रख दिया। उनका माइंडसेट तो इतना स्ट्रांग था कि वह कभी भी यह नहीं सोचे कि मैं असफल हो रहा हूँ। उनके मुताबिक वो नौ हज़ार नौ सौ तरीके जान गए जिनसे बल्ब नहीं बन सकता है। जैक मा, जिनसे मैं भी खुद बहुत प्रभावित हूँ, उन्होंने ना जाने कितनी बार जॉब के लिए अप्लाई किया, पर हर बार उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया और यही बात उनके लिए एक प्रेरणा बन गई और उन्होंने एक ऐसी कंपनी की शुरुआत करके दुनिया के सामने रख दिया जिसे हम आज अलीबाबा के नाम से जानते हैं। आज यह ई कॉमर्स कंपनी नई नई बुलंदियों को छू रही है और आगे भी ऐसी ही असीम ऊंचाइयों को छुएगी। ऐसे और भी कई हजारों उदाहरण इस दुनिया में हैं जिनसे कि हमें काफ़ी प्रेरणा मिलती है। अगर उन्होंने भी अपने आप को नाकामयाब मान लिया होता तो आज वे इतने अमीर नहीं बन पाते। निराश होने की जगह यह सोचो कि तुमसे कहाँ चूक हुई है और अपनी उस चूक को सुधारने की कोशिश करो। ये बात उन सब पर लागू होती है जो जीवन में कुछ करना चाहते हैं, लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं। जब रेस लंबी हो तो ये मायने नहीं रखता कि कौन कितनी तेज़ी से दौड़ रहा है, मायने तो यह रखता है कि कौन कितनी ज़्यादा देर तक दौड़ सकता है। तो अब रोहित ने सफलता का पाठ पढ़ लिया था और वह अच्छी तरह से समझ चुका था कि उसे अब आगे क्या करना है। वह एक नई आशा और उमंग के साथ अपनी सफलता की राह में आगे बढ़ चला, क्योंकि दोस्तों विफलता बस फिर से शुरू करने का एक और अवसर है, बस इस बार और अधिक समझदारी से काम करना होता है। तो दोस्तों ये छोटी सी कहानी हमें कितना अच्छा संदेश देती है और यदि इस संदेश को आप अपनी फील्ड में लेकर आ सकते हैं तो आपको आपकी फील्ड में कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। यानी जितनी बार आप असफल होते हैं उतनी बार आप नई चीज़ें सीखते हो। जैसे यदि कोई स्टूडेंट बारहवीं कक्षा में फेल हुआ, जिसकी वजह से उसने सीखा कि उससे क्या गलती हुई है और उस गलती को सुधारने पर ध्यान दिया, और अगली बार जब वह बारहवीं कक्षा में बैठा एग्जाम देने के लिए तो वह बहुत अच्छे अंकों से पास हुआ। क्योंकि असफलता ही हमें सफलता की कीमत बतलाती है। कभी भी यह मत कहो कि आप असफल हुए हो, आप हमेशा अपने आप से यही कहो कि आज आपने कुछ नया सीखा है। और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपने वाकई उससे कुछ ना कुछ सीख ली होगी और यदि आप अपनी उस सीख को अपनी फील्ड में लेकर के आ जाते हैं तो आप बहुत आसानी से अपने मुकाम को पा जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये छोटा सा वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और आपने इस वीडियो से बहुत अच्छी सीख ली होगी। तो यदि वाकई आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दूसरे दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल पर आपको इसी तरह के वीडियो मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।